क्या पाते यार आप लोग 11 वीडियो में भी आ गए सिग्मा वेब डॉब्लब्मेंट कोर्स में हमने 10 वीडियो कंप्लीट कर लिए तो एक लाइक हम सबकी कंसिस्टेंसी के लिए तो बनता है आज कि इस वीडियो में हम लोग देखेंगे सिमिंटिक टैक्स के बारे में क्यों के लिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट होते हैं और ओवरॉल वेबसाइट के स्ट्रक्चर को समझने के लिए सर्च इंजिन्स इस स्ट्रक्चर को देखकर बहुत खुश होते हैं यानि कि ओवरॉल एस यो आपकी वेबसाइट की बहुत बढ़िया होने वाली है अगर करने क्या फाइदा है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे चलते हैं कम्प्यूटर स्क्रीन में लेट्स रोल दे इंट्रो सबसे बहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि होते क्या है यहां पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने वीडियो 11 के नाम से एक पोड़िटर बना दिया है और यहां पर मैंने एक इंडेक्स टेमल की बॉइलर प्लेट टेम्टेट लगा कर टाइटल सेट कर दिया है एक समझाना चाहते हैं वीडियो 11 को जो कि आपकी वेबसाइट को प्रॉपर तरीके से समझना चाहते हैं उनको यह बताते हैं कि आपकी वेबसाइट के कॉंटेंट क्या है और किस जगा का किस टैग का क्या परपस है अगर आप HTML में सेमेंटिक टैग्स का इस्तिमाल नहीं भी क कर सकते हो लेकिन हम समझाना चाहते हैं Google जैसे सर्च इंजिन को बिंग जैसे सर्च इंजिन को अपनी वेबसाइट के बारे में और हम समझाएंगे उनको अपनी वेबसाइट के बारे में तो वो समझ पाएंगे हमारी वेबसाइट के बारे में और वो हमारी वेबसाइट को वे rank करेंगे Google पर, Bing पर, respective search engines पर और हम यह चाहेंगे कि crawlers हमारी website को समझ पाएं और हम चाहेंगे कि जो भी हमारी website को समझना चाता है वो अच्छी तरह समझ पाएं इसलिए कुछ special tags होते हैं जैसे कि header है, nav है, main है, article है, figure है यह सारे special tags बनाएं गए HTML में, जो कि आप लोगों की website को structure करने में help करते हैं अब अगर header के अंदर कोई चीज है तो मुझे पता है कि यह header है, यानि कि at the top है footer के अंदर कोई चीज है तो मैं समझ जाओ कि यहां से website end होना शुरू हो गई, यह footer यहां पर start हो गया यह footer div भी हो सकता था, लेकि नहीं, semantic HTML अगर मैं इस्तिमाल कर रहा हूँ, तो मैं footer tag का इस्तिमाल करूँगा उसी के साथ साथ, मैं जहां पर span tag के अंदर अपना navigation bar बना रहा था, इस बार मैं span tag के अंदर अपना navigation bar नहीं बनाऊंगा मैं nav tag के अंदर अपना navigation bar बनाऊंगा, तो इस तरह के differences जो हैं, काफी अच्छी तरह से हमारे search engines को समझाते हैं, कि हमारी website किस चीज़ के बारे में है, ठीक है तो मैं आप लोगो को यहां पर semantic tags के कुछ examples दिखाता हूँ, और I hope कि आप समझ गए कि semantic tags क्या होते हैं, अब देखो download folders होता है, यसे हमारे computer का, आप मैं से कई लोग का download folder बिल्कुल ऐसा होता होगा कि जैसे पता नहीं, सारी दुनिया के file उसी में आ गई हूँ, आपके computer के 90 percent of the file है, बहुत सारे लोगो की download वाले folder में होती है, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, कुछ लोग तो इस हद तक गुज़र जाते हैं कि वो अपनी local disk C के अंदर, windows वाले folder के अंदर file फैलाना शुरू कर देते हैं, और कुछ लोग तो system 32 अंदर भी file रखते हैं दोस्तों तो आप लोग अगर अपनी file को फैला देते हो अपने पूरे computer के अंदर, तो definitely वो एक तरह से अरेंज नहीं होती है, लेकिन अगर आप लोग अरेंज करके रखते हो folders में, कि भाई, एक folder है, उसके अंदर आपकी ये वाली files है, अगर आप secret file लगना चाहते हो, एक folder के अंदर आप secret files डाल दो, आप एक folder बना सकते हो, do not open this के नाम से, वो अगर आप उसके अंदर अपनी कुछ file है डाल सकते हो, तो वो अब एक तरह से अरेंज हो जाएंगी, यदे images एक तरह अरेंज कर दी, आपने videos एक तरह अरेंज कर दी, और let's say आपने ebooks एक तरह अरेंज कर दी, त आप जब भी ढूणने जाओगे तो आपको मिल जाएगा, तो आप लोगों समझने के लिए बहुत बेटर रहीगी, वो folder structure instead of, अब अगर अपनी files को फैला रहे हो, throughout the computer, आप अपनी files को throughout the computer definitely नहीं फैलाना चाहोगे, ठीक है, so I hope कि ये चीज आपको समझ में आगेगी, कि क् करते हैं, semantic tags को, ये हमारे SEO के लिए बहुत बढ़िया होता है, तो SEO word है, उसका इस्तमाल मैंने अभी तक नहीं किया है, but SEO, search engine optimization का एक बहुत एहम हिस्सा है, semantic tags को यूज करना, तो क्या होता है, basically आपकी website, जिस तरह से आप बना ले हो, वैसे ही बनाती हो, बस आप कुछ special tags का इस्तमाल करते हो, for example, let us say, मैं इस website को बना रहा हूँ, ठीक है, मैं भी क्या करूँगा, इस image को यहाँ पर comment out कर दूँगा, what are semantic tags, इसको comment out नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर basically क्या करूँगा, एक nav bar बनाऊँगा, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं कहूँगा, यह मेर इस तरह से header हो गया, तो कोई भी मेरी website पर आएका, उसको समझ में आ जाएगा, कि यह मेरा header है, home, about, contact, जो भी मैं लिखना चाहता हूँ, वो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, तो यह मेरा header है, यह मेरा nav bar है, यह साफ पता चल रहा है, क्योंकि मैंने header और nav tax का इस्तेमाल किय आए, तो मैं यहाँ पर about लिख देता हूँ, और यहाँ पर contact लिख देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने home लिखा, यहाँ पर about लिखा और यहाँ पर contact लिख दिया, ठीक है, so I hope यह चीज़ समझ में आ गई आपको, अब अगर मैं footer चाहता हूँ, मारलो मैं footer बनाना यहाँ पर देखो copyright, all rights reserved, यह सब मैंने यहाँ पर लिख दिया, क्या मैंने, इसको, हाँ, तो मैं इसको क्या करूँगा, इसको cut करूँगा, इसको main camera डालूगा, यह मेरा main content है, तो पहले मेरा header आएगा, section of a web page, जो header होता है, फिर इसके बाद हमने nav, जो की navigation menu होगा हमारे page में, तो वो हम nav tag में डालेंगा, ideally, article indicates a self-containing piece of content, such as blog post or news article, अगर आपको यह particular self-contained piece of content डालते हैं, तो article tag में डालो, section एक thematic grouping को represent करता है, जैनि कि जैसे माल लो, एक section आपके page का किसी एक चीज के बारे में बात करेगा, तो दूसरा section किसी all चीज के बारे में बात करेगा, aside, aside मतलब कोई भी चीज एक side पर पड़ी हुई, अगर तो aside tag का इस्तेमाल करते हैं, तो आपर देखो, typically used for sidebars or content that is tangentially related to the main content, जैसे कि aside tag पर आप क्या कर सकते होता है, कि आपने कोई side note डालना है, about the author डालना है, आपने वह सारे blogs देखे होंगे, जिसमें side में लिखा होता है about the author, तो उस तरह की चीज़े आप aside tag से डाल सकते हो, फिर इसके बाद होता है मारे पास footer tag, इसके बारे मैंने आपको बता दिया, कि copyright information ये सब चीज़े अगर आप डालना चाहते हो, या फिर आप लोग अगर कुछ important links डालना चाहते हो website के, तो वो डाल सकते हो footer के अंदर, फिर इसके बाद figure और fig caption, क्या होता है figure और fig caption, अभी भी आप images, diagrams, charts, ये सब चीज़े use करना चाहते हो, तो आप figure और fig caption use कर सकते हो, main के अंदर जो main content area, जैसे कि हमारे speech का main content area ये था, ये हमने main tag के अंदर डाला, time tag भी होता है, use to represent time related information, तो आप time tag का इस्तेमाल कर सकते हो, उसके अंदर आप date, time, time या कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है, so I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी है, भी ठीक है, तो ये SEO को enhance करने में इस्तेमाल किये जाते हैं, accessibility को improve करने में इस्तेमाल किये जाते हैं, और browsers अगर decision लेना चाहते हैं, हमारे किसी page के बारे में, तो वो कैसे read-aloud करेगा, code with her, home, courses, tutorial, आपने चाहेगे कि ऐसे read-aloud किया जाया आप लोगों को, आप चाहेगे main content पढ़ा जाए कि HTML semantic tags, HTML5 introduce, arrange, semantic tags और ऐसे से, जो पहले versions थे हमारे HTML के, उनमें semantic tags नहीं थे, semantic tags HTML5 से introduce किये गए, और HTML5 में semantic tags को introduce करने का, सबसे important जो reason है, वो यही है कि arrange करना चीज़ों को, ताकि जो browsers हैं, या फिर जो भी content को parse कर रहा है, जो भी हमारे content के code को देख रहा है, browser हो, crawler हो, google हो, bing हो, search engines हो, या फिर कोई भी preview generate करना चाहता है, जैसे कि Twitter पे आप URL डालते हैं, तो preview generate करना चाहता है, उस तरह की चीज़ें अगर हो, तो आप लोग चाहोगे, कि आपके content को अच्छी तरह से समझा जा सके, तो अगर आप चाहते हो, आपके content को अच्छी तरह से समझा जा सके, तो आप लोग semantic tags का इस्तिमाल करोगे, यह पर यह image बहुत अच्छी तरह से समझा रहा है, कि बिना semantic tags के आप HTML अगर ऐसे लिखते, तो semantic tag के अब आप ऐसे लिखोगे, यह जो image आपको दिख रहा है, यह header है, यह nav है, यह aside है, किस तरह से aside में फैक ना है, एक चीज़ को यह सब CSS से हम लोग करेंगे, confuse मत होना, यह styling के लिए इस्तिमाल नहीं होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग confused होते हैं, कि कहीं ऐसे तो नहीं कि aside tag, चीज़ों को aside करने के लिए use होता होगा, नहीं ऐसा बिलकुल भी नहीं है, आप लोग को जो चीज़े हैं, वो तो CSS से ही style करनी पड़ेंगी, लेकिन यहाँ पर आपके content को अची तरह से समझा जा सके, describe किया जा सके, कौन सा main content है, कौन सा header है, footer है, इसलिए semantic tags बनाए गए हैं, तो semantic tags कोई भी जादू नहीं करते हैं, semantic tags को बनाए गया है, सिर्फ accessibility के लिए, और आपके page को समझने के लिए, अब यहाँ आपर कुछ examples हैं, जो कि आप लोग देख सकते हो, header और footer tag का example मैंने आपर दिया हुआ है, header के अंदर क्या होगा, यहाँ आपर आप देखो कि आप अपने navigation bar को ideally header के अंदर ही डालोगे, और उसको फिर CSS से style करोगे, ठीक है, मैं आप लोग को एक बहुत ही quick styling करके दिखाता हूँ, obviously हम styling की बाद बाद में करेंगे, लेकिन बहुत सारे लोग को इस चीज़ खटा करी होगी, आप टेंशन तो बिल्कुल भी मतले है ना इस चीज़ की, हमने यह नहीं करा, वो नहीं करा, सब कुछ मैं आप लोग को करके बताऊंगा, और यह जो CSS मैंने यहाँ पर लिखी, इसका क्या मतलब है, इस बारे में भी बताऊंगा, रिलोड करूँगा, यह चली गई, क्यों चली गई, इस अब हम CSS वाले सेक्शन में देखने वाले है, अगर आपने अभी तक यह प्लेलिस से अक्सेस नहीं करें, तो जरूर कर लें, एक्सेस को बुक्माक करें, यहाँ क्लिक करके सेव भी कर लें, और कोड में सारा का सारा अप्लोड करते जा रहा हूँ, तो जैसे जैसे आप लोग वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आपको सारा कोड यहाँ पर वीडियो वाइस मिलेगा, इस रिपोजटेटरी को यह स्टार जरूर कर देना, अगर आप लोग अभी तक नहीं किया है तो, और उसी के साथ सारा वीडियो को लाइक भी कर देना, थैंक यू सो मच गाइस पूर वाशिए वीडियो, और आपको सी यू नेक्स टाइब,